नमस्कार, मैं युगल किशोर देवांगन। मैंने एम कॉम की शिक्षा पूर्ण की है और मुझे शिक्षा में नौ वर्ष का अनुभव है। मैं बालोद जिला का निवासी हूँ। बालोद जिला जो कि एक ऐतिहासिक, धार्मिक और सांस्कृतिक क्षेत्र से परिपूर्ण माना जाता है। धार्मिक स्थलों में यहाँ मोहंदी पाठ, जो कि छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ों में एक माना जाता है, मेहंदीगढ़ के नाम से जिसे पहले जाना जाता था, वर्तमान में इसे मोहंदी पाठ, जो कि एक देव स्थल है। इसके साथ साथ महामाया, सिया देवी, झलमला, जामरी पाठ आदि, कुकुरदेव मंदिर, ये भी बहुत फेमस है। इस तरीके से धार्मिक स्थलों के साथ साथ सांस्कृतिक क्षेत्र में भी बालोद जिला अग्रणी रहा है। लोकरंग अर्जुंदा, जो पूरे भारत देश में अपने सांस्कृतिक कार्यक्रम के नाम से जाना जाता है, और साथ ही शिक्षा के क्षेत्र में बालोद जिला हमेशा से अग्रणी रहा है। यहाँ देखते हैं जब भी दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट आता है, बच्चे टॉप टेन में अपनी जगह बना पाते हैं। तो इस तरीके से एक बहुत बड़ी विशेषता के साथ बालोद जिला हमारे राज्य में अपना स्थान प्राप्त करता है। मेरे विद्यालय का नाम शासकीय प्राथमिक शाला बगमरा, संकुल एवं ब्लॉक गुंडरदेही, जिला बालोद है। मेरे स्कूल में कक्षा एक से पाँच तक एक सौ इकसठ बच्चे अध्ययनरत हैं और सभी बच्चे ग्रामीण और शहरी दोनों परिवेश से आते हैं। प्रारंभ में मैंने जब स्कूल प्रारंभ किया तो शिक्षकों की संख्या कम थी। उसके बाद शिक्षक उपस्थित हुए, बहुत सारे नई पोस्टिंग हुई, तो वर्तमान में पर्याप्त शिक्षक हैं। तो मैंने देखा कि बच्चे तो बहुत हैं, आसपास के स्कूलों से अधिक संख्या में बच्चे दर्ज थे, परंतु सभी बच्चे नियमित रूप से उपस्थित नहीं होते थे। पंद्रह बीस बच्चे प्रतिदिन अनुपस्थित रहते थे, नियमित उपस्थिति उनकी नहीं मिल पाती थी। मैंने इस समस्या के निदान अपने स्तर पर ज़रूर किया, मगर मुझे पूर्ण रूप से सफलता नहीं मिली। फिर मैंने अरविंदो सोसाइटी के माध्यम से प्रशिक्षण प्राप्त किया और मैंने यह जाना कि शिक्षा में सिर्फ पाठ्यक्रम के अलावा अन्य गतिविधियों को भी शामिल कर शिक्षा को बहुत रोचक और आकर्षक बनाया जा सकता है, जिससे बच्चे रुचि ले ले सकते हैं। और मैंने वही किया। मुझे जो भी नवाचार या दिशा निर्देश श्री अरविंदो सोसाइटी जी से प्राप्त हुआ, वो मैंने लागू करने का प्रयास किया, जिसके अंतर्गत खेल खेल में शिक्षा, कबाड़ से जुगाड़ या कागज़ से रचनात्मक कार्य बनाना आदि सभी मैंने अरविंदो सोसाइटी से प्रशिक्षण प्राप्त कर प्रारंभ किया।
इस कोरोना काल में भी ऑनलाइन शिक्षण का कार्य जारी रहा, जिसके लिए मैं हमारे प्रशिक्षक श्री द्रोण सांडिल्य जी का बहुत बहुत आभार मानता हूँ कि उन्होंने लगातार हमें दिशा निर्देश दिया। ऑनलाइन अध्यापन हम कैसे कराएँ, यह भी उनके द्वारा हमें बताया गया। नए नए तरीके जैसे वेबएक्स ऐप के माध्यम से पढ़ाना, वेबएक्स ऐप में हम किस तरीके से उसे बेहतर ढंग से बच्चों के समक्ष अपने पाठ को या जो भी गतिविधि है उसे रख सकते हैं, ये भी उनके द्वारा हमें देखने को सीखने को मिला है। और अभी वर्तमान में भी हमारे श्रीमान द्रोण सांडिल्य जी अभी तक हमें ट्रेनिंग देते रहे हैं और हम उन्हीं के बताए अनुसार हम काम कर रहे हैं और एक अच्छी स्थिति में आज बच्चों की स्थिति पहुँच चुकी है। हमारा स्कूल रोल मॉडल स्कूल हो सकता है, क्योंकि यहाँ बच्चों की दर्ज संख्या बहुत अधिक है, जो लगभग मेरे ख्याल से ब्लॉक में सर्वाधिक दर्ज संख्या है जो बच्चों की हमारे स्कूल में है। और आसपास बहुत सारे प्राइवेट स्कूल भी हैं, शहरी क्षेत्र पास में होने के कारण बहुत सारे प्राइवेट स्कूल भी हैं, परंतु हमारे बच्चों की दर्ज संख्या बहुत अधिक है और ये निरंतर कई वर्षों से यहीं पर है, बिल्कुल भी दर्ज संख्या नीचे नहीं हुआ है। और साथ ही निजी स्कूलों के साथ निरंतर प्रतिस्पर्धा हमारे बच्चे करते रहते हैं। स्कूल का वातावरण बहुत ही स्वच्छ है, बहुत सारे पेड़ पौधे, play garden, kitchen garden, print rich वातावरण, डिजिटल क्लासरूम, संगीत और खेल की शिक्षा, सुंदर वाचनालय। सांस्कृतिक और खेल के क्षेत्र में भी हमारे बच्चे शैक्षिक स्तर पर जितने भी मंच प्राप्त होते हैं सभी पर उनको अवसर दिया जाता है, जिससे वे अपने प्रतिभा को निखार सकते हैं। अभिव्यक्ति कौशल विकास हेतु विशेष प्रयास किया जाता है। माइक सेट भी हमारे शाला में उपलब्ध है, जिससे प्रार्थना में बच्चे प्रतिदिन अपने विचार सब सभी बच्चों एवं शिक्षकों के समक्ष रख पाते हैं। इस तरीके से विविध इस तरीके से विविध विशेषताओं से परिपूर्ण हमारा विद्यालय एक रोल मॉडल के रूप में हो सकता है। मैं बहुत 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 धन्यवाद करना चाहूँगा हमारे अरविंदो सोसाइटी एवं H D F C bank जो जिन्होंने जिन्होंने मुझे यह मंच प्रदान किया। धन्यवाद, नमस्कार।